एक क्वेश्चन आई है जो कि चंदन गुप्ता ने क्वेश्चन किया है C H S L two thousand eighteen के DV के रिगार्डिंग। इनका कहना है कि इनका जो ओ बी सी का सर्टिफिकेट है वो आर आर बी के फॉर्मेट पे है और आर आर बी के फॉर्मेट में है और इन्हें DV में अपीयर होना है, तो कोई क्या, क्या कोई प्रॉब्लम हो सकती है या फिर इन्हें नया बनवाना चाहिए। देखिए ज़रा ध्यान से समझें जितने भी ओ बी सी वाले स्टूडेंट हो कि सबसे पहले कि आपको जो है वो ओबीसी अगर आपने अब ओबीसी से अप्लाई किया है तो क्रूशियल डेट वहाँ पे मेंशन था। अब क्रूशियल डेट था जो शायद अप्रैल का कुछ डेट था, मुझे ठीक से याद नहीं है, लेकिन जहाँ तक मुझे याद है कि पाँच अप्रैल 2019 जो है वो क्रूशियल डेट था, उससे पहले का सर्टिफिकेट होना चाहिए। ओके, तो पाँच उन्नीस में जो है वो आया था, तो लेकिन 2017 का आपका सर्टिफिकेट है तो कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आपका जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट का फॉर्मेट होगा, क्योंकि R R B, R R B की जो फॉर्मेट होती है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की फॉर्मेट होती है, तो वही फॉर्मेट जो है यहाँ भी मांगा जा रहा है। लेकिन आप ध्यान दे दें कि एक बार अपना जो है वो डेट की वजह से आपको थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। अगर 2018 का रहता तो चल जाता, 2019 का रहता तो भी चल जाता, लेकिन 2017 का थोड़ा पहले का हो जा रहा है। होप्स हो कि चल ही जाना चाहिए, लेकिन अगर, अगर अभी आपके पास समय है तो आप एक नया सर्टिफिकेट हो तो बनवा लें, क्योंकि हज़ार या बारह सौ रुपये जो है वो एक्स्ट्रा अगर आप कुछ जल्दी दे के बनवाएंगे तो आपको लगेगा, तो जितना जो है वो रिस्क से ना लिया जाए तो वही ज़्यादा अच्छा है। हालांकि आप जो है वो 2017 वाला ही पहले प्रोवाइड करें, क्योंकि वही जो है वो ज़्यादा वैलिड है, क्योंकि क्रूशियल डेट से पहले का है। और अभी वाला आप देंगे तो पक्का है कि आपको प्रोविजनल दे दिया जाए, लेकिन हो सकता है कि आप पहले वाला दें तो उस बेसिस पे आपको जो है वो क्लियर मिल जाए DV में। तो आप पहले जो है वो 2017 वाला दिखाएँ, और अगर वो ज़्यादा कुछ कहते हैं तब जो है वो आप रिसेंट वाला भी दिखा देना। लेकिन होप्स हो कि कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आरआरबी का जो फॉर्मेट है वही जो है वो एसएससी का भी फॉर्मेट है, मीन सेंट्रल गवर्नमेंट की कोई भी जो है एग्जामिनेशन की होती है तो उनका वही एक ही फॉर्मेट होता है, तो इसके लिए आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है।